नमस्कार, NEWS@9 प्रोग्राम में आपका स्वागत है। मैं हूं amrit upadhyay। आइए जल्दी से देखें आज की हेडलाइंस क्या हैं। GREEN HIGHWAYS के लिए विश्व बैंक के साथ हुआ समझौता, चार राज्यों में लागू हुआ प्रोजेक्ट, वायु प्रदूषण को कम करना भी एक मकसद। Central MARINE FISHERIES Research Institute ने जारी की रिपोर्ट, भारत में MARINE FISHERIES का कार्बन फुटप्रिंट कम, सनराइज सेक्टर का दर्जा है हासिल। और WORLD AIR QUALITY REPORT जारी, PM2.5 की स्थिति पर आधारित है रिपोर्ट, भारत आठवां सबसे प्रदूषित देश। खबरों की शुरुआत करने से पहले एक बार फिर बता दूं मैं आपको कि StudyIQ IAS Hindi team Hindi माध्यम में दूसरा LIVE FOUNDATION BATCH लेकर आई है। 11 March से इस बैच की शुरुआत हुई है, शाम 6 बजे। कोर्स में छूट हासिल करने के लिए आप अमृत लाइव कोड का प्रयोग करिए, जिससे ये कोर्स केवल आपको 18,999 में हासिल होगा। इस कोर्स में प्रतिदिन 2.5 से 3 घंटे की नियमित कक्षाएं हैं, हैंड रिटन नोट्स, पीडीएफ, मुख्य परीक्षा के लिए उत्तर लेखन कार्यक्रम इत्यादि बहुत से उपयोगी फीचर्स हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहां एक लिंक दिया हुआ है, उस पर क्लिक करके आप एडमिशन भी ले सकते हैं और कोर्स की जानकारी भी। चलिए खबरों की शुरुआत करें। भारत और विश्व बैंक के बीच एक समझौता हुआ है। यह समझौता चार राज्यों में ग्रीन नेशनल हाईवेज कॉरिडोर को लेकर हुआ। इन राज्यों में हिमाचल प्रदेश, राजस्थान, उत्तर प्रदेश और आंध्र प्रदेश शामिल हैं। 781 किलोमीटर लंबे हाईवेज के लिए विश्व बैंक 500 मिलियन डॉलर का लोन मुहैया कराएगी। International Bank for Reconstruction and Development द्वारा दिए जा रहे इस लोन को मैच्योरिटी पीरियड 18.5 साल दिया गया है। गौरतलब है कि नेशनल हाईवेज रोड ट्रैफिक के 40% का भार उठाते हैं। इनमें अपर्याप्त क्षमता, कमजोर ड्रेनेज व्यवस्था और एक्सीडेंट के लिए स्पॉट मौजूद हैं। इस प्रोजेक्ट के तहत वर्तमान अवसंरचना में मौजूद खामियों को दूर किया जाएगा। आपको बता दें कि ग्रीन नेशनल हाईवेज कॉरिडोर के तहत नेशनल हाईवेज के किनारे पेड़ पौधे लगाए जाएंगे, जिससे वायु प्रदूषण का प्रभाव कम हो सकेगा। ये वायु प्रदूषकों के लिए प्राकृतिक सिंक का काम करेंगे। इससे मृदा अपरदन को रोकने में भी मदद मिलेगी। विश्व बैंक समूह में कुल 5 संस्थाएं हैं। International Bank for Reconstruction and Development, International Development Association, International Finance Corporation, Multilateral Guarantee Agency और International Centre for the Settlement of Investment Disputes. IBRD और आईडीए को सम्मिलित रूप से विश्व बैंक कहते हैं।
CMFRI यानी central MARINE FISHERIES research institute ने एक रिपोर्ट जारी की है। इसके मुताबिक भारत में MARINE FISHERIES का कार्बन फुटप्रिंट वैश्विक स्तर के मुकाबले काफी कम है। देश का MARINE FISHERIES से होने वाला उत्सर्जन 16.3 परसेंट है। भारत में प्रति टन मछलियों पर 1.32 टन कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जित होती है। वैश्विक स्तर पर यह आंकड़ा दो टन से ज्यादा है। CMFRI ने यह आंकड़ा प्री हार्वेस्टिंग से लेकर मार्केटिंग तक का निकाला है। फिशरीज में जिन ट्रॉलर्स की मदद से मछलियां पकड़ी जाती हैं वे फ्यूल से चलते हैं, जो कि उत्सर्जन का मुख्य स्रोत है। आपको बता दें कि फिशरीज देश में तेजी से ग्रोथ करने वाला क्षेत्र है। इसे सनराइज सेक्टर की संज्ञा दी गई है। यह क्षेत्र 28 मिलियन से ज्यादा लोगों को रोजगार और आय के साधन मुहैया कराता है। भारत मछली उत्पादन में दुनिया में तीसरा सबसे बड़ा देश है। इस क्षेत्र का विकास करने के मकसद से प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना को मंजूरी दी गई है। स्विस कंपनी IQAir ने WORLD AIR QUALITY REPORT जारी की है। रिपोर्ट के मुताबिक भारत दुनिया का आठवां सबसे ज्यादा प्रदूषित देश है। भारत के दो शहर भिवाड़ी और दिल्ली दुनिया के सबसे प्रदूषित शहरों की सूची में शामिल हैं। भिवाड़ी में प्रदूषण का स्तर 92.7 तो दिल्ली में 92.6 दर्ज किया गया है। IQAir अपनी रिसर्च में प्रदूषण के स्तर को मापने के लिए PM2.5 के स्तर को देखता है। WHO प्रति क्यूबिक मीटर पर 5 माइक्रोग्राम PM2.5 के स्तर की सिफारिश करता है। रिपोर्ट के मुताबिक केंद्रीय और दक्षिण एशिया में भारत और पाकिस्तान ऐसे देश हैं जहां वायु की गुणवत्ता खराब है। यहां की तकरीबन 60 फीसदी आबादी ऐसी है जो उन क्षेत्रों में रहती है जहां PM2.5 का स्तर WHO द्वारा निर्धारित सीमा से ज्यादा है। पाकिस्तान का लाहौर दुनिया का सबसे प्रदूषित शहर है। वहीं देशों में अफ्रीका का चाड प्रदूषण के मामले में नंबर एक पर है। चीन का एकमात्र शहर होतान दुनिया के 20 सबसे ज्यादा प्रदूषित शहरों की सूची में शामिल है। ये लाहौर के बाद दूसरे नंबर पर है। आपको बता दें कि PM2.5 एक वायुमंडलीय कण है जिसका डायमीटर यानी व्यास 2.5 माइक्रोमीटर से कम होता है, जो मानव बाल के व्यास का लगभग तीन फीसदी है। यह श्वसन संबंधी समस्याओं का कारण बनता है, दृश्यता यानी विजिबिलिटी को कम करता है। 16 मार्च को भारत में राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस के तौर पर मनाया जाता है। इस दिन का आयोजन मानवीय स्वास्थ्य के लिए वैक्सीनेशन की अहमियत को लेकर किया जाता है। साथ ही ये दिन डॉक्टर्स, फ्रंटलाइन वर्कर्स के काम के महत्व को बताने के लिए भी मनाया जाता है। कोविड के दौरान इस वर्ग की मेहनत के बदौलत ही देश में कोविड के संक्रमण को बढ़ने से रोका जा सका। गौरतलब है कि कोविड के संक्रमण को रोकने में वैक्सीनेशन की अहम भूमिका रही। इस दिन को पहली बार भारत सरकार द्वारा साल उन्नीस में मनाया गया था। इसी दिन देश को पोलियो मुक्त बनाने के लिए Pulse Polio immunisation programme launch किया गया था। 16 मार्च उन्नीस को पोलियो की वैक्सीन की पहली खुराक दी गई थी। 27 मार्च 2014 को WHO द्वारा भारत को पोलियो मुक्त देश का सर्टिफिकेट दिया गया था। अब भारत मीजल्स और रुबेला जैसे रोगों के उन्मूलन की तरफ बढ़ रहा है। देश में 324 मिलियन बच्चों को इन रोगों से लड़ने के लिए वैक्सीन लगाई जा चुकी है। देश में टीकाकरण की प्रक्रिया को तेज करने के लिए साल 2014 में मिशन इंद्रधनुष लॉन्च किया गया था। मिशन इंद्रधनुष के तहत 12 वैक्सीन प्रिवेंटेबल डिजीज यानी डिप्थीरिया, काली खांसी, टेटनस, पोलियो, टीबी यानी ट्यूबरकुलोसिस, हेपेटाइटिस बी, मेनिंजाइटिस और pneumonia, haemophilus influenza type B injections, Japanese encephalitis, rotavirus vaccine, pneumococcal conjugate vaccine और मीजल्स रुबेला के लिए वैक्सीन दी जाती है। US Centre for Disease Control and Prevention के मुताबिक पोलियो एक खतरनाक बीमारी है जो तंत्रिका तंत्र को प्रभावित करती है। इसका वायरस संक्रमित व्यक्ति के मल में रहता है, इसलिए हाथों की सफाई का ध्यान न रखने पर दूसरों को भी संक्रमण हो सकता है। पोलियो का वायरस इंटेस्टाइन में मल्टीप्लाई होता है, ये जहां से यह नर्वस सिस्टम को संक्रमित करता है और पैरालिसिस का कारण भी बन सकता है। पोलियो से पैरालाइज होने के बाद कोई इलाज नहीं है। हालांकि पोलियो के संक्रमण को वैक्सीन से रोका जा सकता है। पोलियो वायरस के तीन वेरिएंट्स होते हैं। किसी देश को पोलियो मुक्त घोषित करने के लिए इन तीनों प्रकारों का वाइल्ड ट्रांसमिशन रुकना जरूरी है। आइए जल्दी से देखते हैं आज के बुलेटिन पर क्या प्रश्न बन सकते हैं। पहला सवाल, हाल ही में भारत और विश्व बैंक के बीच एक समझौता हुआ है। यह समझौता चार राज्यों में ग्रीन नेशनल हाईवेज कॉरिडोर को लेकर हुआ है। इन राज्यों में शामिल हैं राजस्थान, उत्तर प्रदेश, गुजरात, हिमाचल प्रदेश। कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। एक दो और तीन, एक तीन और चार, एक दो और चार या फिर एक दो तीन और चार। अगला सवाल है, मिशन इंद्रधनुष संबंधित है कृषि से, टीकाकरण से, ट्रांसजेंडर व्यक्तियों के अधिकारों से या फिर पर्यावरण से। आइए जल्दी से देखें पिछले बुलेटिन पर आधारित क्या सवाल मैंने पूछे थे और उसके सही जवाब क्या है। मैकमोहन लाइन किन दो देशों के बीच की सीमा रेखा है? भारत पाकिस्तान, भारत चीन, भारत अफगानिस्तान या फिर भारत बांग्लादेश। सही जवाब है बी यानी भारत और चीन। अगला सवाल पूछा गया था, बार काउंसिल ऑफ इंडिया के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यह एक सांविधिक संस्था है, यह ग्रांट्स या डोनेशन स्वीकार नहीं कर सकती। एडवोकेट्स एक्ट 1961 के तहत इसे गठित किया गया था। कूट का प्रयोग कर सही कथन चुनना था। केवल एक और दो, केवल एक और तीन, केवल दो और तीन या फिर केवल दो। प्रश्न का सही जवाब है विकल्प बी यानी केवल एक और तीन सही है। दूसरा कथन गलत है। केवल पहला और तीसरा कथन सही है यानी Bar Council of India grants या डोनेशन स्वीकार कर सकती है। तो आज पूछे गए सवालों का जवाब जरूर कमेंट बॉक्स में दीजिए। अगर आप इस बुलेटिन को पीडीएफ फॉर्मेट में पढ़ना चाहते हैं तो amrit upadhyay 007 Telegram channel पर जाइए, जहां इसकी पीडीएफ आपको मिलेगी। अपना ख्याल रखिए, ठीक से पढ़ाई कीजिए। नमस्कार।